नमस्कार सुरागिलानी उसके प्रदेश बुलिटिन में आप से भी कस्वागत थे आपके साथ मैं हुरिया तुमर आई इन जड़ा आतिहाज की कुछ प्रमुखबर पर अर्मोरा पुलिस ने जागरुता कारशारा के दौरान SSP जवानों को किया जागरुप परेटर सीजन के संबंद में कैंप कार्याले में हुई बैठ हक भाहिला की मौत के बारत जादा प्रेशा संकमिशनर सहिट आदा धिकारी निकले सरतोप तीन महा से गलियों में नहीं जल नहीं लाइटे पाशित पहुचे नगर आयप्त के पास अलमोरा पुलिस के ठाना भतराज खान ने चलाया सत्यापन अभ्यान ठाना सोमेश्वर पुलिस ने चार अभित्तों को किया गिरफतार अब ख़बरें विस्तर से अलमोरा पुलिस द्वारा SSP बतालियन एंटीडी में एक दिवस्तिय जागरुकता कारशाला के दोरान SSP जवानों को साइबर अप्राद वा नार्कोटिक्स के सम्मंद में जागरुक किया आपको बता दियें कि वर्तमान में साइबर ठगो दोरा ठगी के लिए अपनाए जा रहे विभिन तरीकों के सम्मंद में जानकारी देकर उसे बचाव बाहर पलाए नंबरों के सम्मंद में जाकरुक किया देया है समवर दता हिमासी मेर गिर्पोर जिलाधीकारी वर कि शोरपंध किया धिक्षिता में परेटन सीजन के द्रश्टीगत सड़कों के सौंद्रे करण आदी के समद में एक वैठग कैम्प कार्याले में समपन्थ हुई आपको बता दे कि वैठग में चिलाधीकारी वर कि शोरपंध ने निर्देशित करते हुए कहा कि कुमाउ मंदल में आने वाले टुरिस्टों के लिए जनबत की सड़के भूमी का निभाती है उनका कहना है कि टूरिस्ट अपने साथ बहुत सुखद वा सुन्दर यादे लेकर जाए जिसके लिए जनबत में टूरिस्ट आबागमन वारे सड़कों का सौंदरे करण किया जाए और सड़कों को गड़ा मुक्त किया जाए संबाद अधा दूरिस्ट इवारी कि रिपोर्ट हमने तब प्रेटक सीजन प्राडम होने वाला है और इसमें जितनी भी हमारी सड़कें जो परिटकों को ले जाती है प्रदेश की अन्मी जनबतों में उन रोड्स को गड़ा मुक्त करना और उनके आसपास ग्रीन बैल और संबर हो जाएं जिससे कि प्रेटकों को एक एहसास हो कि वो एक अच्छे प्रदेश्मा है शहर की तमाम सड़कों का हाल बुरा हो चुका है आए दिन लोग चोटिल हो रहे हैं जोरान एक महिला ने पुई जान भी गवर्द आपको बता दे किस मामले का संग्यान लेते वेट कुमाओ आयुक्त ने दवुवा धिंगा इस्तित चौफला पुल के पास फिरचन किया जहां चौफला पुल के पास लगभा तीन किलोमेटर की नहर कबरिंग का कारे चल रहा है सड़क बेहत खराब होने के कारण से दो दिन पुर्ग एक महिला की मौत हो चुकी है वह के पर पहुंचे सम्वाद अता तीपल अधिकारिक लिपोर्ट इस चंबल पुल से लेके चौफला रोड पे जो काम हो रहा है उसमें दो तीन इसके कंपोनेंट्स हैं एक तो बिजली की शिफ्टिंग पानी के पाइपलाइन की शिफ्टिंग उसके उपर नहर की कवरिंग और फाइनली पूरे रोड सर्फिस का काम जो की पी-ड़वीड को करना है इस में से जो नहर कवरिंग का पार्ट है वो इर्यगेशन कर चुका है और लाइन शिफ्टिंग का काम अभी चल रहा है जलसंस्तान कर रही है लेकिन जलसंस्तान ने ज साथी साथ मल्टिपल जगों पर लिकेजिस नहीं जिससे कि पुरानी रोड है उसको भी नुक्सान हो रहा है और फाइनली जिसका ओवराल काम है तो पीडबूडी को करना है जिसके एस्टिमेटर में भेजा हुआ है इसकी सुख्यति हो जाएगी लिकिन फिलाल इसकी क्वालि पर लिकेजिस पाई गई है इनको शाम तक रिपेयर करने के बल्कि आज राद तक रिपैर करने के रिडेक्शन स्पेने दिये हैं और उसके लिए जिम्मेदार जो इसको रिपोर्टिंग नहीं कर रहा है की लिकेजिस हैं उनके विरुत भी उनको सपश्टिक नहीं लेते तो उसको लेकर हमने कंषने सबकूर अथा है कंषने का सच्तितिह हैं इन सारी शेल में कि इनको अउगत कराया और कमिश्टर साब के दोरा बहुत अच्छा रहा है कि इनको सीगर से सीगर नहार कारी और यह जो भी कारी अटके इनको सीगर पूरा किया जाए कि काफी समय हो चुका है यहाँ पर रोड का काम चलते चलते अभी बीच में पाइपलाइन पड़ी है तो रोड के किनारे जो पाइपलाइन है उनमें लगातार पानी बहर आए क्योंकि बहुत जोगा से पाइपलाइन टूटी पड़ी है जिससे अभी सुपो के समय आज ही एक बच्चा एक पानी का गड़्णा बना हुआ है उसमें डूपते डूपते बच्चा लगवा आधा हुई कि बना है कि बना है इता बना है ऑना ही आए झाल झाल पुष्ण सिंग धामी दुवारावन विभाग की जमीन से हर प्रेकार के अतिक्रमन हटाने की निर्देश के बाद अब विभाग हरकत में आगया है आपको बता दे की विभाग में तीडी से अतिक्रमन चिन्नित करने की कारिवाही शुरू कर दी है वहितराई पूर विभाग के डीएफो सबीप कुमार ने अधिकारियों के साथ बैखर करते वे जंगल के छित्र में हर प्रेकार के अतिक्रमन को तदकार चिन्निकरन करने की निर्देश दिये हैं समाद अता अतिक्रमन को जो है अल्रेडी जो है रिकॉर्डेड अतिक्रमन है और इसकी जो है विदिवत रूप से परते एक मां जो है वो सुचना उचे स्तर को जो है वो जाती है और इसमें जो है जहां-जहां पे भी जो नया अतिक्रमन है उसकी सूचना मिलती है तो हमारे भारतें वन ना दिनियम के अंदरगगढ जो विदिवत कारवाई है section 61A के अंदरगर उसके अंदर अंदरगर जो है उकारवाई की जारे है नगा निगम के कारियों को लेकर पार्षदों का पारा एक बार फिर चड़कर बोल रहा है आपको बता दे कि पार्षदों ने आरुप लगाया है कि निगम कारियों में टालमटोल कर रहा है वहीं तमाम छेत्रों की 16 लाइटे की वज शोपीस बन चुकी है इसकी वज़ा से गलियों में अधिरा पसरा हुआ है इस सम्मन्द में अधिकारियों को अबगत कराया जा चुका है मगर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई वहीं नराज पार्शतुने नगर आयुक्त पंकर जिकुमार उपार्ध्याय को ग्यापन सौपा है जिस पर आयुक्त ने शीग रिजाज कर सबे समस्याओं के समधान की बात नहीं है सम्माद अधा विपगधिकारिक रिपोर्ट कई बार कम्पेलेंट करने वराद भी कोई सुनवाई नहीं हुए देखिए यह बात तो सब्सक्राइब की पार्शत बहुत परसाल हो गया क्योंकि हमसे वादे करें रहे ते की तीन दिन करने दर इस चील लैटे विपल आपकी से जाएंगी करेंट करेंचर दराने क्योंकि फोन करते हैं हम का सोसन देते हैं कि तुरंत लैट से रहा दिने लेकिन अभी यह समय आगया कि हम कंपेलेंट करते हमाई लैटे सही नहीं पाती है सब बागार्वी बेस्ता पुरिश ओभड पढ़ी है इसी गली में चल आओ वंजाल का टो चल्जाड एक चल्जाग सब गल्यों अंजेदा पढ़ा ला है और नगार्व मिझाम में जब से इस कंपनी पे ठेकर दिया है इस कंपनी के जब गंचारियों पहां कर दिया है जबता पुरी चोबर पड़ी है और यहां पे लोग दिख रखा और लाइव अंबर के माध्यों से सिखाते देश कराई है आग विकीन नहीं मालें एक पार सब्सक्राइब करें इस पर कोई अमन नहीं है उसको खाली है पैसे बेरें सब्सक्राइब करेंचारियों कोई लगाम नहीं है इंको देखने वाला कोई नहीं है कोई देखने वाला नहीं है यहां हमने मिलना चाहा है लेकिन यहां को अधिदारियों का सत्यापन किया गया आपको बता दिए कि सब्सक्राइब के विरुद पुलिस अक्ट के तहट 10,000 रुपे का कोट चलान की कारेभाई की गई है अलमोरा के सोमेशवर पुलिस ने रामिला कारेकरम के दौरान चार्ट उपद्रवियों को पुलिस अक्ट में गिरफतार किया है आपको बता दिए कि सोमेशवर में रात्री के समय रामिला कारेकरम के दौरान उद्पात मचा कर लोक नियूसेंस करनाने वाले चार्ट गट्रवियों को ठाना सोमेशवर पुलिस अक्ट में गिरफतार कर आगी के आवश्य का रिवाही की जारी है समाल दखी मसमेश गिरफो कहा है सब लोग साम की चैतर एक साथ होनी चाहिए सब लोग एक साथ बेठना ही नहीं चाहते पापा, ठाइब इस अब लो, सब लपक्षिए अपनों को करीब लाए ये क्या हाल कर दिया है रूम का बस कल से चाहे कल से चाहे मेरे रूम में देवरपन नम्कीन अपनों को करीब लोग ने रुदरपूर में G20 समेलन के दौरान उजारे गई व्यापारियों से मुलाकात की आपको बता दे कि प्रशासन ने 125 दुकानों को द्वस्ट कर सैपडों परिवारों को सड़क पहला कर खड़ा कर दिया है लेकिन कॉंग्रेस इन व्यापारियों की साथ है और सरकार को मानबता के नादे इनके पुनरवासन के लिए पहल्प करने चाहेंगे कहा कि कॉंग्रेस व्यापारियों की साथ है और पार्टी इसमूर्देपर मुख्यमत्री पुष्ट सिंधानी से मुलाकाद कर व्यापारियों के पनलवास की मांग करी सम्वादा दिर्वेश्टिवारिक रिपोर्ट के नाम पर 125 दुकानों को ध्ष्ट कर दिया गया और 125 परिवार है जो आज सरक पर अपने नियाय की गुहा लगा रहे है और मेरा मानना है कि उन्होंने वलसक कोशिश की होगी कि आतियंत्या पार्टी की सरकार के नुमाइंदों से परियाद की होगी लेकिन मुझे लगता है कि इनकी कोई सुनवाई नहीं हुई है और इस अन्याय के खिलाब पूरी कॉंग्रेस पार्टी इस धर्म युद्ध में इनके साथ है और निश्रूप से मेरा मानना है कि सरकार को सरकार ने एक तरब इनका ध़स्तिक्रन किया है दुकानों का नामुनिशाम इट गया है और दूसर तरब देखने को बिल रहा है कि जो श्राब की दुकाने हैं उसी दाइरे में आती है आसपास की दुकाने हैं वो भी उसी दाइरे में आती है जिस दायरे में इनको संभुचे रूप से खत्म कर दिया गया यह दोहरा मापदन्ट क्यूं है मैं मानी मुक्रुम से बात करना चाहूंगा और हम बात भी करेंगे हम इस अन्याय के खिलाब दूर आवाज उठाएंगे मजबूत आवाज उठाएंगे पुरी कॉंग्रेस पार्टी इस लड़ाई में इनके साथ है और मैं मानी मुक्रुम से बीवेदन करना चाहूंगा कि मानोटा के नाते, इंसानियत के नाते आपको इसमें पहल करनी चाहिए और दिला दिकारी उधमसिनगर को निर्देश देने चाहिए कि तत्कार इसमें आप कारवाई करें जहां पर पर उची प्रियोस्ता हो सकती है जहां पर रोजगार सुलब हो सकता है वहां इनको जमीन या दुखाने आउटित कर दी चाहिए अब देखे लोग तंत्र में विपक्स की भूमिका बहुत महत्पुन होती है और विपक्स पर भी जन्दा की निगाएं होती है हम अन्याई के खिलाज, जाती के खिलाज, जुल्म के खिलाब हमेशा आवाज उठाते रहे हैं और ये भी इनके सांद जुल्म हुआ है इस आवाज को मजबूती देना हमारा धर्म है और मैं दिश्रोप से कहना चाहता हूँ कि हालाद बत्तर है सरकिल रेट 120 परसंट बढ़ा दिये गए है बीली के रेट बढ़ा दिये गए है पानी के रेट बढ़ा दिये गए है तो और जो सराव है वो सच्थी हो गई है किताब ओपियां पुस्तकें उनके रेट बढ़ गए है यह दिश्रों से जो मिजल कलास है जो लोवर कलास है उसका बोई इस वलोतरी का बोई दिश्रों से इल्पर पढ़ना है महगाई भरस्ताचार विरोजगारी आज का मुद्ध है और हमने पूरी मांदारी के साथ इस मुद्ध्यों को सदन में भी उठाया है और आगे भी हम विपक्षित के एक परतिनी होने के नाति मजबूती से चनबार उधम सिंग नगर में जस्पूर के नादेही छेतर अंतरगाद जस्पूर भूतपूरी मार्ग पर अवैद अधिक्रमण की कारेपाही की गई जिसमें मौगी पर PWD विभाग के अधिकारियों, जलाधिकारियों और पुलिस प्रेजासन मौजूद रहा आपको बता दे कि सलक किनारे खाली पड़ी कच्छी दुकानों से अधिक्रमण हटाए गया वही मौगी पर मौजू छेते लोगों ने अधिकारियों से तिक्रमण को लेकर बार्चत की और पुल्हा सिमांकर की मांग की गई है समद अता थिपक चुहान की रिपोर अधिक्रमण की हटाए जाने के कारवाई की जानी थी और उसी को देखते वे राजस विभाग और प्रसाचरम पर मौजूद था इसमें की बस जब मौके पर गए तो एक विसंगती थी क्योंकि वहाँ पर कहीं पर 40 पीट और कहीं पर 46 पीट के निसान लगे हुए थी तो उसी को देखते वे रामिल्णों ने वहाँ पर एक हमसे पुने सी मांकन की मांग की थी कि तुआस विसंगती को दूर करने के लिए तो अब जो आगे ही कारवाई की जाएगी जब पुना इसमें सी मांकन होगा उसके बाद ही कारवाई की जाएगी आज के लिए तिना ही उत्राखन से जोड़ी तामाम खबरों के लिए बने रहे रहे सुरागिलानियों चानल के साथ हैने बाद